क्सकेर, माइनेव हई एनकेश आफी आज काटॉपिक है विलिंग टूपॉ विलिंग टूप का मतलब होता है सब्जेक को कुछ करने का मन कर रहा है या सब्जेक कुछ करने का राज़ी है और भी बहुत कुछ आप एड्वांस्ट तरीकेसे इसका यूस कर सकते है वीडियो को शुरूर से लेके लास्त तक देखे ताकि आपको बहुत कुस्मेंट नया और एडवांस्ड सीखिने को मिलेगा चलिए देखते हैं आज का टॉपिक विलिंग टू प्रेजेंट इसका डाफिशन है सब्जेक्ट को कुछ करने का मन कर रहा है मतलब सब्जेक्ट को कुछ करने का मन कर रहा है या सब्जेक्ट कुछ करने को राजी है इक्चुक है या उट्साहित है ऐसे कोई भी हिंदी के लिए आप विलिंग टू का इस्तेमाल कर सकते हैं अगर मैं रूल की बात करूँ, तो सबसे पहले आपको subject लगाना है, फिर आपको ismr लगाना है, फिर आपको बिलिंग टू लगाना है, फिर आपको work की first form यानि base form लगानी है, फिर आपको object लगाना है. For example, he is willing to go to school, उसे school जाने का मन कर रहा है, तो सब्जेक लगाना है, फिर आपको ismr लगाना है, फिर आपको not लगाना है, फिर आपको willing to plus work की first form plus object लगाना है. For example, he is not willing to go to school उसे school जाने का मन नहीं कर रहा है तो willing to का इस्तमाला कुछ करने का मन कर रहा है कुछ करने का मन नहीं कर रहा है इसके sense में आप simple or negative sentences में कर सकते हैं अगर इंट्रुगेटिव की बात करूं इंट्रुगेटिव में आपको पहले isMR लगाना है फिर आपको subject लगाना है फिर आपको willing to लगाना है plus word की first form plus object लगाना है For example, is he willing to go to school क्या उसे school जाने का मन कर रहा है अगर मैं इंट्रुगेटिव नेगेटिव की बात करूं तो पहले आपको isMR लगाना है फिर आपको subject लगाना है फिर आपको not लगाना है अगर मैं डब्लीःष हैमली की बात करूं तो पहले आपको डब्लीःष के वाड्स लगाना है फिर आपको isMR लगाना है फिर आपको subject लगाना है फिर आपको willing to लगाना है फिर आपको word की first form लगानी है फिर आपको object लगाना है For example, with whom is he willing to go to school उसे किसके साथ school जाने का मन कर रहा है तो willing to का use हम कहां पर करते हैं जहां पर subject को कुछ करने का मन कर रहा हो या subject कुछ करने को राजी हो या तयार हो या एक चुक हो या उस साइट हो चले कुछ advanced examples देखते हैं राजी या तयार के sense में भी आप willing to का इस्तेमाल कर सकते हैं For example, he is willing to give me his book वह अपना किताब मुझे देने को राजी है या तयार है आप इस sense में भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं कुछ और examples देखते हैं She is not willing to take any risk वह आपको इडिस्क लेन को राजी नहीं है या तयार नहीं है आप ऐसे भी sentences बना सकते हैं willing to में Next example, to be happy to do something कुछ करने के इक्शूक होना है या खुछ होने के sense में भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं If you are willing to fly on Monday, you can get a cheaper ticket अगर आप Monday को fly करने के लिए राजी है, तयार है, एक्शूक है, तो आपको एक सस्ता ticket मिल सकता है मतलब उससे सस्ता आपको ticket मिल सकता है Next example है You said you needed a teacher, well I am willing Willing का use यहाँ पे एक्शूक के sense में हुआ है जैसे I am happy आप बोलते है उसी प्रकार आप I am willing भी बोल सकते है इसका मतलब होगा मैं एक्शूक हूँ या मैं तयार हूँ इस चैस में भी आप इसका इस्तमाल कर सकते है यह as an executive यहाँ पे इस्तमाल हो रहा है इस बात का ध्यान रखेगा तो willing to का यूज हम राज़ी करने के लिए मन करने के लिए तयार होने के लिए भी हम इसका इस्तमाल कर सकते है जो कि मैंने आपको कुछ examples के माध्यम के समझाने की कोशिस की प्रक्ता नहीं कि आपको इसमें कोई doubt होना चाहिए इसका बहुत हम इस्तमाल करते है अकवार में या कहीं भी आप में देखा होगा या magazines में या फिर novels में हर जगा पर इसका इस्तमाल होता है तो आप इसको no doubt कर लिए अपने कॉपिल में फोना ले और अगर आपको कोई doubts है तो मुझे comment करके comment box में बता सकते है और अपना feedback में उसे दे सकते है और courses कीजिए आप कुछ examples बनागे comment में comment कीजिए अगर आपको each app कर समझ में आ गया हो तो चले ठीक है और channel पर अगर आप नए है तो एक बरदा के notification on कर लिजेगा ताकि आपको सारी की सारी videos time to time मिलता रहे चले ठीक है okay thank you